जहां देश वासियों का सपना तूट चुका है बहुत अच्छा उस्टेलिया ने खेला एक तरह से पूरा वन साइड़ेड मैच जबी जबर्दस प्रदरशन आप गेनवाजी की बात करो आप फिल्डिंग की बात करो और जिस तरह से फिनिश किया ये टॉर्णामेंट और जिस तरह से चटी बार उन्होंने विश्व कप अपने नाम किया जिया चे विकट से जीतने के बाद और जैसा पैट कमिज ने का था कि हम पूरे स्टेडियम को शांत कर देंगा उन्होंने तो पूरे देश को एक सुचालिस करोडों का जो जश्न का सफना था वो ही शांत कर दिया हाँ जी वो कर दिया आना थिंक पूरा कंकरचलेशन देना चाहता है अस्ट्रेलिया को बिकास वो बैटर क्रिकट खेले आम परबि मोमंटम था लकिन एक मैच जो खराब हुआ वो फाइनल हुआ आते हैं फाइनल आते हैं हम हार क्यों जाते हैं टीट्वेंट टीमें में ऐसे ही किया इंग्लेंड के खलाफ अभी उने एस्ट्रेलिया के खलाफ कर दिया अधिंग जे बारत टीम ग्रूप स्टेज में अच्छी है पर बड़ियों गेमों में टेम्परमेंट बहुत कम्जोरी है यह टेम्परमेंट या ओवर कॉंफिडेंस हो गया या प्रेशर आ गया पूरे 140 करोड का क्या का जाए लेकिन फिलाल हकीकत तो यह है कि भारतिया टीम हार चुकिए एमदबाद में मायूस हैं वहाँ पर स्टेडियम में लोग भी अमरेत हमाई साथ हैं अमरेत जी किशोर बिल्कुल पेट कमिंस ने जो कहा वो करके दिखा दिया फैंस में काफी नाज़गी ज़रूर है क्योंकि फैंस का ही कहना है कि आपके दस मैच बहुत चेखेले लेकि जब जो जिस दिन के लिए आप यह मैच खेले वो मैच दो अपनी खेल पाएं क्योंकि अपकी यह भी कहना है कि क्यों भारतिय बल्ले बाजों ने अपनी फिच पर नहीं खेल पाएं हम अपने ही ट्राप में ट्राप में शब्स से यूज कर रहा हूं कि फैंस यह कह रहे हैं कि आपको स्पेरिंग पिच चाहिए स्पेरिंग पिच चाहिए और आपके स्पिनर में दिन ज इस मुकाबले को कि टॉस इंबॉडन नहीं है विच ऐसे बनाकर रखते हैं यहां फाइदा होगा और कंगारू उन्हें गेम प्लाइन किया कंगारू उन्हें हर खिलाडी के लिए गेम लेकर आएं चाहिए हम सुर्कुमार यादव की बात जले कि शोर बता था कि सुर्कुमार बोल रहा चाहेंगे आज मतलब सरे की चीज़ कहना चाहूंगा हार या जीत गेम का एक नियम है और इंडिया के साथ हम लोग लाइफ टाइम खड़े रहेंगे ऐसा नहीं होता कि हारे तो पीट पिजे बोलते कि इसने बॉलिंग खराब डाली जब 10 गेम जीती थी तब इंडिया वाह प्रीश है लेकिन यह बात तो है कि वो पिछ भी अपने हिसाब से हमारे हिसाब से थी हमारे फेवर में लग रही थी लेकिन उसमें भी अपने होम ग्राउंड में एक लाग ती से जार लोगों के सामने क्या जो मॉंटी कहे रहे हैं जब occasion आता है जब बड़ा match आता है तक क्या हम pressure में आ गए बिलकुल आ गए और जिस तरह का cricket खेला जिस तरह का cricket खेला दस बार इतना अच्छा cricket खेलने के बाद जब आप final में आते हैं और इसा जब प्रजरशन करते हैं तो जो नाम हम लोगों ने क्रिकेट के में कहा जाता है कि चोकर साउथ अफरिका है में आज कहना पड़ेगा हमें कि इंडिया भी चोकर्स ही है क्योंकि पिछले करी लेकिन वो लोग तो जीतते मैच हारते थे ये मैच तो कभी जीतते हुए दिखे नहीं इस तरह से आप फिनिश कर दे हो जिस तरह से ऑस्टेलिया ने फिनिश किया और एक बार नहीं चटी बार जीती है तो हमें स्विकार करना होगा कि ऑस्टेलिया आर ट्रूली वर्ल्ड चैंपियन्स अभी तक आई नहीं है लेकिन फाइनल में या तो ये लो आफ एवरेजिस कहले जिए कि एक मैच हारना था और वो फाइनल निकला लेकिन फाइनल हम नहीं जीत पाई जिस्पीट वहां पर मौझूद है जिस्पीट मायूस फैन्स आपके साथ भी देख रहे हैं जिस्पीट आवाज आ रही है क्योंकि यहां पर फैन्स काफी ज्यादा मायूस है बहुत दूर से आई हैं आप कहां से आई थी माच देखने हम लोग सिंगरपूर से आए हैं और मेरी बेडी पहली बार देखने आ रही है उसको क्रिकेट मेरा बेटा पान साल का और ये आ न क्या कहें कि आज ट्रीम इंडिया ने जैसा परफॉर्म किया है इसको थड़ा है हिंदी बोलना ठीक चे नहीं आता है अंग्रेज मेरा दू फीलिंग माउं नौट डाट गूर्ट गूर्ट इसकॉंटे क्योंकि हार को एक्सेप्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कि जोर यहां पे कुछ और हैं आप बताईए आज की परफॉर्मेंस के बारे तो देखिए ऐसा है कि सुखे दुखे समोबुत्वा लाबा लाबो जोया जो वह भगवत किता का मंत्र है तो सुख दूग लाब लाब और जाई विजाई होता रहता है जिंदगी में हरे की हम 10 में जीते वो सब्सक्राइब की बाकी ना ने नहीं किये वो भी अप सिंगापूर से आया हूं और मैं तो बस यहीं चाहरा था कि यह वर्ल्ड कप टीम इंडिया रोहित शर्मा के लिए जीते पर मैं यह कहूंगा कि आज की मैच हम हारे भी रोहित के वज़े से क्योंकि वह इतने अच्छ सब्सक्राइब कर लिए लेकिन महौल जो टीम का है जो ड्रेसिंग का जो है वो थोड़ा गमगीन है प्लेयर्स को भी बता है कि वो अच्छ क्या खोए है जो पाते पाते वो रहा के की शोर्ड